आज के हमारे एडिटोरियल का टाइटल है सेम राइट्स, समान अधिकार। एज रिलेशनशिप्स चेंज, जैसा कि हम क्या देखते हैं, जो लोगों के बीच संबंध हैं, रिलेशनशिप्स हैं ना, उसमें हमें बदलाव देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो राइट्स, अधिकार ऑन फ्रीडम्स एंड लिबर्टीज, तो लोगों के स्वतंत्रता से जुड़े हुए जो अधिकार हैं, मस्ट एक्सपेंड, एक्सपेंड का मतलब है और फैलना, उसका किसी चीज़ का और ज़्यादा विस्तार करना। तो कुल मिला के जैसे धीरे धीरे हम देख रहे हैं कि रिलेशनशिप्स में बदलाव आ रहा है, तो लोगों के जो अधिकार हैं, उनकी जो स्वतंत्रताएं हैं, उसमें भी विस्तार होना चाहिए। The Supreme Court has sought the government's response. Supreme Court ने चाहा है, इसका मतलब होता है किसी चीज़ को चाहना, सीक, इसकी सेकंड फॉर्म और थर्ड फॉर्म होती है सॉट। द गवर्नमेंट्स रेस्पॉन्स की सरकार की प्रतिक्रिया सुप्रीम कोर्ट ने मांगी है। किस संबंध में? टू अपील्स टू अलाउ। देखो सुप्रीम कोर्ट के पास क्या थी, कई अपील्स थी, कई याचिकाएं थी, उन याचिकाओं में मांग की गई थी सुप्रीम कोर्ट से to allow same sex marriage, यानी कि सुप्रीम कोर्ट के सामने कई याचिकाएं हैं, इन याचिकाओं में मांग की गई है कि कोर्ट जो है या कोर्ट की तरफ से जो है सेम सेक्स मैरिज की अनुमति मिले, और इसके लिए क्या होना चाहिए, एक स्पेशल लॉ होना चाहिए, एक विशेष कानून के तहत। तो इस संबंध में सरकार की प्रतिक्रिया क्या है, ये प्रतिक्रिया सुप्रीम कोर्ट ने सरकार से मांगी है। इन अनदर बिड, बिड का मतलब है प्रयास, अटेम्प्ट, ठीक है। इन अनदर बिड, तो ये एक और प्रयास है to provide legal sanction. Provide का मतलब है उपलब्ध कराना, लीगल सैंक्शन का मतलब हो गया कानूनी मान्यता, टू वाइडनिंग सोशल कस्टम्स। तो इसको आप एक और प्रयास कह सकते हो कि जिसके तहत ये जो सेम सेक्स मैरिज है इसको कानूनी मान्यता मिल जाए, ठीक है। तो इसके माध्यम से क्या करने की कोशिश की जा रही है, वाइडनिंग सोशल कस्टम्स की जो सामाजिक प्रथाएं हैं वे और ज़्यादा विस्तृत हों। A bench of CJI D Y Chandrachud and Justice Hima Kohli, तो एक पीठ थी जो कि इस पूरे मामले को सुन रही थी, उसमें सीजेआई डी वाई चंद्रचूड़ और जस्टिस हिमा कोहली थे।
एग्रीड टू, तो वे जज जो हैं इस बात पे सहमत हो गए, किस बात पे, इसको सुनने के लिए, to hear two partners who said, कि दो पार्टनर्स जिन्होंने कहा, the non who said the non recognition of same sex marriage amounted to, amount to का मतलब होता है इक्वल टू, के बराबर होना, के समतुल्य होना। तो ये जो दो पार्टनर्स हैं इन्होंने क्या कहा, इन्होंने ये कहा कि सेम सेक्स मैरिज को मान्यता न देना, नॉन रिकग्निशन का मतलब है आपने इस चीज़ को मान्यता नहीं दी। तो इन दोनों पार्टनर्स ने कहा कि सेम सेक्स मैरिज को मान्यता न देना जो है बराबर है, किस चीज़ के बराबर है, भेदभाव के बराबर है। डिस्क्रिमिनेशन का मतलब होता है भेदभाव। दैट स्ट्रक, देखो स्ट्राइक का मतलब है किसी पे प्रहार करना, ठीक है ना। That struck at the rights of L G B T Q I A plus couples. तो कुल मिला के सेम सेक्स मैरिज जो है इनको मान्यता न देना डिस्क्रिमिनेशन के बराबर है। और ये जो डिस्क्रिमिनेशन है ना, कुल मिला के इससे प्रभावित कौन होते हैं, कुल मिला के L G B T Q I A plus ये जो कपल्स हैं इनके अधिकार जो है उन पे सीधा प्रहार होता है। द पेटिशनर्स साइटेड, देखो साइट का मतलब होता है हवाला देना, किसी चीज का उल्लेख करना। द स्पेशल मैरिज एक्ट 1954, तो ये जो याचिकाकर्ता हैं इन्होंने भारत में जो स्पेशल मैरिज एक्ट है 1954 इसका हवाला दिया। अब ये जो मैरिज, मैरिज एक्ट है विच प्रोवाइड्स, ये मैरिज एक्ट जो है इस बात को प्रोवाइड कराता है, यानी कि इस मैरिज एक्ट में इस बात को कहा गया है अ सिविल मैरिज। तो इस कानून के तहत क्या किया गया है, एक सिविल मैरिज का प्रावधान है उन कपल्स के लिए, for couples who can not marry under their personal law. देखो पर्सनल लॉ इसका मतलब क्या है, पर्सनल लॉ का मतलब है कि भारत के जो विभिन्न धर्म हैं इन धर्मों के जो विशेष आप कह सकते हो रीति रिवाज है, इनके कुछ विशेष नियम हैं, तो उसके चलते क्या होता है कि जैसे मान लो एक व्यक्ति है हिंदू धर्म का और एक व्यक्ति है मुस्लिम धर्म का, अब ये दोनों शादी करना चाहते हैं, ठीक है, तो इनके लिए जो है ना ये स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 जो है ये काम आता है, इसमें कुछ विशेष प्रावधान है, ठीक है, क्योंकि ये जो पर्सनल लॉ है ना, ये पर्सनल लॉ क्या करता है, विभिन्न धर्मों के मैरिज करने के क्या रूल्स हैं, इनहेरिटेंस के क्या रूल हैं, डिवोर्स के क्या रूल हैं, उनको गवर्न करता है, ठीक है। तो कुल मिला के जो व्यक्ति हैं, है ना, और विभिन्न धर्मों के हैं वे, है ना, आपस में, और वे शादी करना चाहते हैं, तो उनके लिए स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 में कुछ प्रावधान किए गए हैं।
Listing the case for hearing the court, अब देखो सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है, इस केस को लिस्ट कर दिया है, सूचित कर दिया है कि भाई हाँ इसकी सुनवाई करेंगे इस केस की। तो listing the case for hearing, तो इस केस को सुनवाई के लिए रखते हुए the court also transferred cases pending before several का मतलब है कई, है ना, हाई कोर्ट्स टू इटसेल्फ। साथ ही साथ सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया है कि कई इसी तरह के जो केसेस हाई कोर्ट्स के सामने पेंडिंग थे उन केसेस को ट्रांसफर करा लिया है स्वयं के पास। It is a first step, ये पहला कदम है टुवर्ड्स की ओर same sex marriage, same sex marriage की ओर ये पहला कदम है। Which has been legalized in thirty odd countries, same sex marriage जिसे कि जो है कानूनी मान्यता दे दी गई है लगभग तीस देशों में, इंक्लूडिंग इन तीस देशों में कौन शामिल है, इंक्लूडिंग द यूएस, जिसमें कि अमेरिका भी शामिल है, यानी कि अमेरिका में भी सेम सेक्स मैरिज को जो है मान्यता दे दी गई है। वेयर, जहां पर कि अमेरिका में, दिस जुलाई, इस जुलाई हमें क्या देखने को मिला, द हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, जैसे भारत में लोकसभा और राज्यसभा है ना, इसी तरह से अमेरिका में भी वहाँ की जो संसद है उसके जो सदन होते हैं, तो उसमें से हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो है इसने क्या किया, अप्रूव्ड कर दिया, मंजूरी दे दी। लेजिस्लेशन का मतलब होता है कानून, तो एक कानून को मंजूरी दे दी। कौन सा कानून? टू प्रोटेक्ट सच मैरिजेस, कि जो सेम सेक्स मैरिज होती हैं इनको प्रोटेक्ट करने के लिए जो कानून बनाया गया उस कानून को अमेरिका में मंजूरी दे दी गई इस जुलाई हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स के द्वारा। द दिस लेजिस्लेटिव एक्शन, और अमेरिका में ये जो कानूनी कदम उठाया गया, लेजिस्लेटिव एक्शन का मतलब है कानूनी एक्शन लिया गया, कानूनी कदम उठाया गया, केम, तो ये कानूनी कदम आया कब, अमिड्स्ट का मतलब होता है के बीच, कंसर्न का मतलब है चिंता, तो इस तरह की चिंताओं के बीच ये कानून आया। किस तरह की चिंताओं के बीच, दैट, किस तरह के कंसर्न थे, दैट एन एग्रेसिव, एग्रेसिव का मतलब होता है बहुत ही ज्यादा आक्रामक। सुप्रीम कोर्ट कुड रिविजिट, कि भाई अमेरिका का जो सुप्रीम कोर्ट है ना उसने कुछ बहुत ही आप कह सकते हो एग्रेसिव स्टेप उठाए, ठीक है, तो एक चिंता लोगों के बीच उठी कि सुप्रीम कोर्ट जो है दोबारा से देख सकता है ना, रिविजिट कर सकता है सेटल्ड लॉज। सेटल्ड लॉज का मतलब है स्थापित कानून, जो पहले से कानून बने हुए हैं उनको सुप्रीम कोर्ट दोबारा से रिविजिट कर सकता है। क्यों? आफ्टर इट ओवरटर्न्ड, ओवरटर्न का मतलब होता है पलट देना, रॉय वर्सेस वेड।
ऑन अबॉर्शन राइट्स, कि गर्भपात से संबंधित है ना, गर्भपात से संबंधित जो अधिकार, यानी कि गर्भपात से संबंधित जो कानून था उस कानून को, या जो अधिकार गर्भपात के संबंध में महिलाओं को मिले हुए थे उन अधिकारों को पलट दिया गया सुप्रीम, अमेरिका के सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। तो कुल मिला के एक चिंता लोगों में देखी गई कि भाई सुप्रीम कोर्ट ने जब इस अबॉर्शन राइट्स को ख़त्म कर दिया तो आगे भी सुप्रीम कोर्ट जो है कई ऐसे एग्रेसिव स्टेप्स ले सकता है। After the K S Puttaswamy verdict 2017 which upheld the rights to privacy. अब देखो क्या हुआ कि के एस पुट्टास्वामी फैसला, वर्डिक्ट का मतलब होता है फैसला, जो कि 2017 में दिया गया, इसमें अपहेल्ड का मतलब होता है मेंटेन करना, किसी चीज़ को कायम रखना, बरकरार रखना। तो ये जो पुट्टास्वामी फैसला था इसमें इस चीज़ को बरकरार रखा गया। किस चीज़ को? The right to privacy and, तो व्यक्ति का, व्यक्ति की निजता का जो अधिकार है, ठीक है ना, उसको बरकरार रखा गया। एंड नवतेज सिंह जौहर, इसके अलावा एक और मामला था नवतेज सिंह जौहर दैट डीक्रिमिनलाइज्ड। इस मामले में क्या हुआ, इस फैसले में क्या हुआ, डीक्रिमिनलाइज। किसी चीज को डीक्रिमिनलाइज कर देने का मतलब होता है उसे अपराध की कैटेगरी से बाहर कर देना, ठीक है ना। होमोसेक्सुअलिटी, तो 2018 में क्या किया गया, जो 2018 के पहले होमोसेक्सुअलिटी जो थी इसे अपराध माना जाता था, तो होमोसेक्सुअलिटी को नवतेज सिंह जौहर मामले के तहत क्या किया गया, होमोसेक्सुअलिटी को डिक्रिमिनलाइज कर दिया गया, यानी कि अब ये अपराध की कैटेगरी में नहीं है। तो इ-, ये इन दो फैसलों के बाद देयर वाज होप, इस बात की उम्मीद थी that same sex marriages would follow, कि इसके बाद में ऐसा होगा, क्या होगा कि अब जो है सेम सेक्स मैरिज का मुद्दा भी जो है उठेगा, यानी कि, कि भाई ये काम हुआ, अब ये काम हुआ, अब ये काम फॉलो करेगा, यानी कि ये भी होगा। बट लेकिन that has not been the case, लेकिन अभी तक ऐसा नहीं हो पाया है, ऐसा नहीं हुआ है या ऐसा नहीं रहा है, यानी कि सेम सेक्स मैरिज की जो बात है वो अभी भी पेंडिंग ही चल रही है। At depositions in courts and outside the centre. अब देखो केंद्र सरकार की अगर हम बात करें तो केंद्र सरकार ने डिपोजिशंस, डिपोजिशंस का मतलब है केंद्र सरकार ने क्या किया है, कोर्ट में भी अपनी बातें रखी है और कोर्ट के बाहर भी अपनी बातें रखी है, और उन बातों में केंद्र सरकार ने कहा है हैज अपोज्ड, केंद्र सरकार ने विरोध किया है सेम सेक्स मैरिज। केंद्र सरकार ने हर जगह पर सेम सेक्स मैरिज का जो है विरोध किया, यानी कि केंद्र सरकार वर्तमान में सेम सेक्स मैरिज के अगेंस्ट है।
एंड सेड, और केंद्र सरकार ने कहा, जुडिशियल इंटरफेरेंस विल कॉज, कि जो न्यायिक हस्तक्षेप है, इंटरफेरेंस का मतलब हो गया हस्तक्षेप, कि सरकार का कहना है कि न्यायिक हस्तक्षेप जो है वो कारण बनेगा किस चीज़ का, कंप्लीट हैवक। हैवक का मतलब होता है एक तरीके से विनाश कर देना या बहुत ही ज़्यादा मात्रा में किसी चीज़ को नुकसान पहुंचाना। विथ द डेलिकेट, डेलिकेट का मतलब होता है बहुत ही नाजुक, है ना, बैलेंस ऑफ पर्सनल लॉस। अब देखो कि भारत में ये जो पर्सनल लॉज हैं इनका जो संतुलन है वो पहले से ही बहुत ही नाजुक स्थिति में है, और अगर ये सेम सेक्स मैरिज जो है इसको कोर्ट के द्वारा अलाउ किया जाता है तो फिर और भी ज़्यादा जो है परेशानियां हो जाएंगी, ठीक है ना, ये केंद्र सरकार का कहना है। This is perhaps one of the reasons, कि शायद ये कई कारणों में से एक कारण है कि क्यों जो सुप्रीम कोर्ट है वो इस बात पर विचार कर सकता है कि अलाउ किया जाए किस चीज़ को, सेम सेक्स मैरिज को under the special marriage act, ठीक है। अब देखो ये जो पर्सनल लॉज है ना, पर्सनल लॉज का मतलब मैंने आपको बताया कि भारत में जो विभिन्न धर्म है उन विभिन्न धर्मों के मैरिज करने के, डिवोर्स के, इनहेरिटेंस के अलग-अलग कानून है। मुस्लिमों के कुछ अलग कानून है, हिंदू धर्म के कुछ अलग है, क्रिश्चियन लोगों के कुछ अलग है, ठीक है। तो कुल मिला के ये जो पर्सनल लॉज है ना, इन्हीं के कारण जो है सुप्रीम कोर्ट जो है इस बात पे विचार कर सकता है कि ये जो सेम सेक्स मैरिज है इनका प्रावधान स्पेशल मैरिज एक्ट के तहत रखा जाए। एंड नॉट सेवरल का मतलब है कई, and not several other personal law such as the Hindu marriage act, है ना। इसीलिए सुप्रीम कोर्ट इस बात पे विचार कर सकता है कि अन्य जो पर्सनल लॉज हैं जैसे कि हिंदू मैरिज एक्ट हो गया या फिर अन्य मैरिज एक्ट है, इनके तहत सेम सेक्स मैरिज को न रखा जाए। Over the past few years, कि पिछले कुछ सालों के दौरान ये बात हमने देखी, क्या, इट हैज पास्ड, कि सुप्रीम कोर्ट है ना, इट यहाँ पे आया है सुप्रीम कोर्ट के लिए, अ सीरीज ऑफ जजमेंट्स, कि सुप्रीम कोर्ट ने कई जजमेंट्स जो हैं पास किए हैं, दैट चैलेंज्ड कंजर्वेटिव सोसाइटी, और सुप्रीम कोर्ट के ये जो जजमेंट्स थे, ये जो फैसले थे, इन फैसलों ने चुनौती दी किन चीज़ों को, कंजर्वेटिव सोसाइटी की, जो एक रूढ़िवादी समाज है, है ना। कंजर्वेटिव का मतलब है एक परंपरावादी समाज, रूढ़िवादी समाज। एंड ब्रॉट होप, तो कई तरह के आप कह सकते हो कि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा बड़े ही महत्वपूर्ण फैसले दिए गए और ये फैसले जो थे कंजर्वेटिव सोसाइटी को चुनौती देते हैं। एंड ब्रॉट होप, और इन फैसलों से एक उम्मीद आई। एंड, एंड ब्रॉट होप, और सुप्रीम कोर्ट जो है एक उम्मीद लेके आया। एंड एक्सपेंडेड, एक्सपेंड का मतलब है और विस्तार करना, द स्कोप का मतलब है गुंजाइश, है ना, the scope for people who do not conform, conform का मतलब होता है के अनुरूप होना, के अनुरूप होना।
और इसके साथ में आता है टू, है ना, conform to age old social norms. Norms का मतलब है आपके जो नियम है, ठीक है, कि ऐसे लोग, है ना, ऐसे लोग जो कि परंपरावादी जो सामाजिक नियम है ना, एज ओल्ड का मतलब है बहुत ही पुराने, कि बहुत ही पुराने जो सामाजिक नियम हैं उनको अगर कुछ लोग फॉलो नहीं करते, यानी कि उनकी मानसिकता जनरल मानसिकता से अलग है, तो उनके लिए भी सुप्रीम कोर्ट ने जो है दायरा फैलाया, उनमें भी एक उम्मीद जगी। इवेंचुअली दो, हालांकि फाइनली हमें ये देखने को मिला, इवन इफ, इवन इफ का मतलब होता है भले ही, the court rules in its favour, कि भले ही सुप्रीम कोर्ट जो है सेम सेक्स मैरिज के फेवर में अपना फैसला दे दे, लेकिन इसके बाद भी द मार्च, मार्च का मतलब है आपकी चाल, आपकी यात्रा, है ना, द मार्च टुवार्ड्स, जैसे दांडी मार्च बोलते हैं ना, दांडी यात्रा, द मार्च टुवार्ड्स, टुवार्ड्स का मतलब है की ओर, equality for the L G B T Q I A plus community will be long and arduous. ये आर्डुअस जो शब्द है ना, बहुत इंपॉर्टेंट शब्द है, सिनोनिम एंटोनिम में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। आर्डुअस का मतलब है बहुत ही ज़्यादा कठिन। तो कुल मिला के भले ही सुप्रीम कोर्ट सेम सेक्स मैरिज के फेवर में अपना फैसला दे दे, लेकिन ये जो यात्रा है, समानता की जो यात्रा है, ठीक है ना, वो L G B T Q I community के लिए बहुत ही लंबी होने वाली है और बहुत ही कठिन होने वाली है, यानी कि ये यात्रा आसान नहीं है इतनी ज़्यादा। एनफोर्सिंग समथिंग, एनफोर्स यानी लागू करना किसी चीज़ को, enforcing something like same sex marriage in a diverse का मतलब है यहाँ पे विविध, है ना, कंट्री विद वेराइंग का मतलब है कई, है ना, customs and traditions will not be easy, ठीक है। तो इस बात को लागू करना, किस बात को, जैसे कि सेम सेक्स मैरिज है, इसे एक ऐसे देश में लागू करना जो कि विविधता से भरा हुआ है, जहाँ पे कई तरह के कस्टम्स हैं, कई तरह के रीति रिवाज हैं, कई तरह के ट्रेडिशंस हैं, परंपराएं हैं, तो इस तरह के देश में सेम सेक्स मैरिज को लागू करना आसान नहीं होगा। सोशल माइंडसेट्स, कि जो एक सामाजिक माइंडसेट है लोगों का, आर कंजर्वेटिव, वो परंपरावादी है, वो रूढ़िवादी है, ठीक है। And so well entrenched, well entrenched का मतलब होता है बहुत ही अच्छी तरीके से स्थापित, यानी कि जो लोगों का कंजर्वेटिव माइंडसेट है ना, उसकी जड़ें बहुत गहरे तक जमी हुई है, ये मतलब हुआ इसका वेल एंट्रेंच्ड का मतलब है बहुत गहरे तक स्थापित होना। एंड सो वेल एंट्रेंच्ड, तो कुल मिला के जो सामाजिक माइंडसेट है वो इतना ज़्यादा कंजर्वेटिव है और इतना ज़्यादा वेल एंट्रेंच्ड है कि एनीवन, कि कोई भी, who feels differently is stigmatise, कि कोई भी व्यक्ति इस सामाजिक माइंडसेट के बाहर जाने की अगर बात करता है, है ना, कोई भी व्यक्ति अगर डिफरेंट महसूस करता है ना, इस माइंडसेट से अलग सोचने की कोशिश करता है, तो उसको लांछित कर दिया जाता है, उसको स्टिग्मेटाइज कर दिया जाता है। स्टिग्मेटाइज कर देने का मतलब होता है कलंकित कर देना, उस पर लांछन लगा देना, और उस व्यक्ति को ह्यूमिलिएट किया जाता है, उसका अपमान किया जाता है। ह्यूमिलिएट का मतलब है किसी को अपमानित करना। एंड ऑस्ट्रासाइज, ऑस्ट्रासाइज का मतलब होता है किसी को एक पर्टिकुलर ग्रुप से बाहर कर देना, किसी को एक पर्टिकुलर सर्किल या एक कम्युनिटी से बाहर कर देना। तो उस व्यक्ति को क्या किया जाता है, समाज से बाहर कर दिया जाता है, जाति से बाहर कर दिया जाता है, अपमानित किया जाता है, उसको कलंकित कर दिया जाता है, ठीक है। Together with the court, court के साथ में, ठीक है, कोर्ट की तरफ से मान लो किसी चीज को कानूनी बना दिया गया, लेकिन कोर्ट के साथ में more needs to be done, और भी कुछ अधिक किए जाने की जरूरत है एट द सोसाइटल लेवल, सामाजिक स्तर पे और भी कुछ किए जाने की जरूरत है। To chip away, chip away का मतलब होता है धीरे धीरे किसी चीज को खत्म कर देना, उसको समाप्त कर देना। At conservative views on sex, gender, women and the L G B T Q I A community, कि ये जो L G B T Q I A plus community है, ठीक है, इसमें आप कह सकते हो कि इस कम्युनिटी से जुड़े हुए, इस कम्युनिटी के संबंध में समाज के जो विचार हैं, महिला, जेंडर और सेक्स के संबंध में जो परंपरावादी विचार हैं, उन विचारों को धीरे-धीरे खत्म करने के लिए जरूरी है कि सामाजिक स्तर पर भी बदलाव आए। Alongside the call for legalising, देखो कॉल फॉर का मतलब होता है पब्लिकली किसी बात की डिमांड करना, सार्वजनिक रूप से किसी चीज की डिमांड करना। अलोंगसाइड का मतलब है के साथ में, कि ठीक है, alongside the call for legalising same sex marriage, कि भाई ये मांग तो चल ही रही है कि सेम सेक्स मैरिज को लीगल बनाया जाए, लेकिन इसके साथ ही एक्टिविस्ट हैव बीन सीकिंग, कि जो भी कार्यकर्ता हैं, यानी कि इस क्षेत्र में जो काम कर रहे हैं सेम सेक्स मैरिज को लीगल बनाने के लिए, वे इस बात को भी चाह रहे हैं कि द एक्सटेंशन, एक्सटेंशन का मतलब है और विस्तार करना, of the benefits of a traditional marriage to same sex couples, कि जो एक पारंपरिक मैरिज होती है ना विभिन्न धर्मों में, जो ट्रेडिशनल मैरिज होती है, उसके जो बेनिफिट्स लोगों को मिलते हैं वे बेनिफिट्स सेम सेक्स कपल्स को भी मिले, है ना, इस बात के लिए भी कार्यकर्ता जो है वे प्रयास कर रहे हैं। जैसे कि Including the right to adopt children, कि भाई जैसे जो ट्रेडिशनल मैरिज होती है आपकी, तो फिर आप क्या कर सकते हो, चिल्ड्रन जो है उनको गोद ले सकते हो, अडॉप्ट कर सकते हो, है ना, है ना, ये आपको अधिकार मिल जाता है। तो ऐसा ही अधिकार सेम सेक्स कपल्स को भी होना चाहिए ना, इस बात के भी के लिए भी वे जो है कोशिश कर रहे हैं। एज पीपल्स रिलेशनशिप्स चेंज, जैसा कि हम देखते हैं कि जो लोग, लोग हैं उनके जो रिलेशनशिप्स हैं वे बदल रहे हैं, उनमें बदलाव आता है या बदलाव आ रहा है। एंड सोसाइटी अंडरगोज ट्रांसफॉर्मेशन, देखो अंडरगो का मतलब होता है गुजरना, है ना, किसी प्रक्रिया से गुजरना, और समाज जो है एक बदलाव की प्रक्रिया से गुजर रहा है या गुजरता है, ठीक है, यानी कि समाज में बदलाव हमें देखने को मिल रहा है, रिलेशनशिप में परिवर्तन हमें देखने को मिल रहे हैं। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स की जो संवैधानिक अधिकार हैं ऑन फ्रीडम्स एंड लिबर्टीज, कि व्यक्ति की जो निजी स्वतंत्रताएं हैं उनसे जुड़े हुए जो संवैधानिक अधिकार हैं, मस्ट एक्सटेंड, उनका भी विस्तार होना चाहिए। एक्सटेंड का मतलब है और बढ़ाना और विस्तार करना, टू एवरी स्फीयर, यानी कि हर क्षेत्र में इन अधिकारों का विस्तार किया जाना चाहिए, including a same sex couples life, है ना, कि कोई सेम सेक्स कपल है उसके, उसका, उसका जो जीवन है, ठीक है, वहाँ तक भी इन अधिकारों का दायरा होना चाहिए, यानी कि उन्हें भी जो ये अधिकार हैं ये मिलने चाहिए।